इस वीडियो में आज हम भारत के भूत पूर्वर आश्रपती डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम के बारे में 6 सवाल और उनके जवाब बताने जा रहे हैं पहला सवाल डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम का जन्द कब हुआ था जवाब डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम का जन्द 15 अक्टूबर 1931 को हुआ था दूसरा सवाल डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम का जन्द कब हुआ जवाब डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम का जन्द 27 जिलाई 2015 को हुआ था तीसरा सवाल डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम का जन्द स्थान कहां पर है जवाब डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम का जन्द स्थान रामेश्वरम तमिलाडू के धनुशकोडी गाउं में है चौथा सवाल डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम भारत के राश्वपती कब बने जवाब डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम 25 जिलाई 2002 को भारत के राश्वपती बने और 25 जिलाई 2007 तक इस पद पर आसीम रहे पांचवा सवाल डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम को और किस नाम से जाना जाता है जवाब डॉक्टर ईपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मेंट के नाम से जाना जाता है चठा सवाल ईपीजे अब्दुल कलाम का फिल फार्म पूरा नाम क्या है जवाब एपीजे अब्दुल कलाम का फिल फॉर्म आवल पाकर जैनुल बादीन अब्दुल कलाम है जवाब एपीजे अब्दुल